नमस्कार, मैं doctor Gajendra Gupta BBD government college Chimanpura Shahpura से बोल रहा हूँ। और आज बीएससी पार्ट सेकंड के बच्चों के लिए ये वीडियो लेक्चर मैं बता रहा हूँ। इसमें ब-, इसमें बच्चों जो बीएससी पार्ट सेकंड का जो पेपर थर्ड है, जिसमें अपन इलेक्ट्रॉनिक्स पढ़ रहे हैं, मेरे पुराने वाले भी वीडियो लेक्चर आपने देखे होंगे और उसी चैप्टर को अपन कंटिन्यू यहाँ कर रहे हैं। इसमें अपन ने पिछले वीडियो लेक्चर से प्रमेय चालू की हैं। एक प्रमेय लास्ट उसमें बताई थी मैंने पारस्परिकता प्रमेय के बारे में, क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक्स के क्षेत्र में अपने को इन प्रमेयों का बहुत बड़ा योगदान है। आज अपन इसी के संदर्भ में एक दूसरे बहुत ही इम्पोर्टेंट प्रमेय, जिसको अपन थेवेनिन प्रमेय या Thevenin Theorem के नाम से जानते हैं, उसको अपन यहाँ डिस्कस करेंगे। और थेवेनिन प्रमेय जैसे कि नाम से इंडिकेट है कि थेवेनिन नामक साइंटिस्ट ने इसे बताने, बताया था और इसके अंतर्गत उसने ये कहा था कि इस प्रमेय में उसने ये बात बताई कि ऊर्जा स्रोत, जिनको अपन जनित्र भी कह सकते हैं, तथा प्रतिबाधाओं से युक्त अगर कोई भी द्वि टर्मिनल रैखिक जाल है अपने पास, तो वो जाल एक तुल्य परिपथ से प्रतिस्थापित किया जा सकता है। मतलब दो टर्मिनल वाले एक जाल को, जिसके अंदर अपने पास ऊर्जा स्रोत बैठे हुए हैं, प्रतिबाधाएं बैठी हैं, उसके तुल्य एक दूसरा एक परिपथ के रूप में उसको बताया जा सकता है। लेकिन उसमें कंडीशंस क्या बताई उसने? उसने कहा कि जिसमें केवल एक वोल्टा स्रोत ई क्यू व श्रेणी क्रम में एक प्रतिबाधा जेड ई क्यू होती है। मतलब ऐसे जाल से अपन उसको रिप्लेस कर सकते हैं, चार उसको द्वि टर्मिनल वाले जाल को, कि उसमें एक ही तो वोल्टा स्रोत हो, जिसको अपन ई ई क्यू कहते हैं। स्मॉल ई क्यू इक्विवेलेंट के लिए है, तुल्य के लिए बताता है वो, और इक्विवेलेंट ही प्रतिबाधा क्या हो अपने पास जेड ई क्यू हो। ऐसे, अ, जाल से अपन जो बड़ा वाला जाल है उसको अपन प्रतिस्थापित कर सकते हैं। वोल्टा स्रोत का विद्युत वाहक बल ई क्यू दिए हुए जाल के टर्मिनलों को खुला रखकर उनके मध्य वोल्टा के तुल्य होता है। अब आप, अब मैंने इसमें कि ये क्या बताया, इसमें ये कहा कि जो अपन ने तुल्य परिपथ लिया जिसमें ई क्यू बता रहे हैं अपन, तो उसका जो टोटल वोल्टेज का मान है, जो जाल है उसका दो टर्मिनलों को खुला रख के, यहाँ अपन ने दो टर्मिनल में ए और बी से बताया अपन ने, इसको ओपन करेंगे तो ओपन करने के बाद जो टोटल वोल्टेज है उसके बराबर माना जाता है अपन, और उनके मध्य वोल्टा के तुल्य होता है। तथा जो प्रतिबाधा है जेड ई क्यू, इन टर्मिनलों, इन टर्मिनलों कौन से, मतलब ए और बी, इसके मध्य, अ, जो भी टोटल प्रतिबाधा मापी जा रही है उसके तुल्य होता है, जबकि उस जाल के अंदर जितने वोल्टा स्रोत जुड़े हुए हैं उनको उनकी आंतरिक प्रतिबाधाओं से अपन प्रतिस्थापित कर दें तो। तो ऐसे अपन इसको तुल्य परिपथ के द्वारा अपन बता सकते हैं। अगर आप इसमें डायग्राम देखो चित्र एक, तो यहाँ पे जो चित्र एक में ए वाला डायग्राम है, स्मॉल ए से जो बताया है, ये द्वि टर्मिनल वाला एक नेटवर्क है जिसको कैपिटल एन से बता रहा हूँ मैं। इसमें लोड प्रतिबाधा जो है वो जेड एल जुड़ी हुई है और इस जाल के अंदर हो सकता है कि कई वोल्टा स्रोत जुड़े हुए हैं, कई प्रतिबाधाएं जुड़ी हुई है। इस जाल को अपन ने एक दूसरे तुल्य जाल से अपन ने इसको रिप्लेस किया है और जो रिप्लेस किया है वो उस जाल को मैंने डायग्राम में बी से बताया है और इसकी टोटल वोल्टता ई क्यू के द्वारा बता रहे हैं और टोटल प्रतिबाधा जेड ई क्यू के द्वारा बता रहे हैं। और ये जो दो टर्मिनल हैं ए और बी, इन ए और बी के बीच में जो लोड प्रतिबाधा है उसको अपन ने जेड एल से बताया है। तो एक लंबे चौड़े जाल या सर्किट बनाने के बजाय इस तरह से अपन एक तुल्य परिपथ बता सकते हैं। ये बात थेवेनिन ने बताई थी अपने प्रमेय के दौरान। तो अब अपन इसको प्रूव करेंगे। प्रूव करने का मतलब ये हुआ कि माना कि जो ए वाला पार्ट है, मतलब जो चित्र ए फर्स्ट का जो ए है उसमें जो अपन ने जाल बताया है उस जाल की एक संरचना करते हैं अपन, और उस जाल की संरचना को अपन ने चित्र दो में बताया है यहाँ पे, और स्टार या टी जाल के रूप में इसको लिया है। अपन ये अपन पहले डिस्कस कर चुके हैं कि स्टार और टी जाल क्या होता है। इसमें ये जो चित्र दो में है इसमें एक तो वोल्टा स्रोत या जनित जुड़ा है, कैपिटल ई से बताया है, उसकी आंतरिक प्रतिबाधा है जिसको अपन ने जेड एस से बताया है, इससे निकलने वाली जनित धारा है जिसको अपन ने यहाँ पे I S से बताया है, और इस टी जाल में Z one Z two Z three माना कि तीन प्रतिबाधाएं अपन मान के चल रहे हैं, ऐसा जाल है अपने पास। और इसके जो ए और बी टर्मिनल हैं, इन ए और बी टर्मिनलों के बीच में जो प्रतिबाधा जुड़ी हुई है उसको अपन लोड प्रतिबाधा बोलते हैं, और इस लोड प्रतिबाधा को बच्चों अपन इसको जेड एल से यहाँ बताया है। इसमें बहने वाली जो धारा है वो I L है। तो ये अपन ने जाल बनाया। इस जाल में अपन दो लूप बता सकते हैं, एक को लूप वन बताया है मैंने, एक को लूप टू बताया है स्टार जाल में। अगर अपन इस परिपथ की, इस चित्र दो के अंदर लूप ए के अंदर अपन अगर किरचॉफ के नियम लगाते हैं तो अपन देखते हैं कि I S bracket Z one plus Z S plus Z dash I S is equal to capital E. मतलब पहले जो प्रमेय की शायद जो प्रमेय कहती है उसके अनुसार बात करें अपन, तो यहाँ पर I L को जीरो माना पहले, और उस केस के अंदर अपन ने I S की वैल्यू निकाली। लेकिन जो जेड डैश है उसका मतलब क्या है, उसका मतलब अगर आप देखोगे मैंने यहाँ साइड में बताया है कि one upon Z dash is equal to one upon Z three plus one upon Z two plus Z L, मतलब जेड टू और जेड एल तो श्रेणी क्रम में है, ये दोनों मिलकर जेड थ्री के समांतर क्रम में होते हैं। इस वजह से अपन ने यह समांतरण का नियम का काम में लिया और अपन ने जेड डैश की वैल्यू निकाली और इससे अपने को समीकरण एक मिल जाती है। अगर अपन ये मान के चलें चित्र दो में जेड थ्री से निकलने वाली टोटल प्रतिबाधा धारा को देखें अपन, तो अपन ये कह सकते हैं कि उसमें जो धारा जाएगी वो I S minus I L होगी। I S और I L के बारे में अपन बात पहले ही कर चुके हैं। अब ये जो परिपथ है, इस परिपथ के अंदर दो भुजाएं देखते हैं अपन, एक तो कैपिटल ए बी है जिसमें I L धारा बह रही है और जे और जे और प्रतिबाधा बैठी हुई है, और एक लेते हैं अपन स्मॉल ए बी जिसमें जेड थ्री प्रतिबाधा है और I S धारा उसमें से बह रही है। I S भी बह रही है और नीचे से I L भी ऊपर आ रही है, तो नेट धारा I S minus I L है। अगर इसमें अपन ओम का नियम जानते हैं, मैंने साइड में लिखा है कि V is equal to I R होता है, I is equal directly proportional to one upon R होता है। अगर दो धाराएं, दो प्रतिबाधाएं हैं अपने पास या जो दो प्रतिरोध हैं, तो एक फार्मूला अपन इससे बना सकते हैं धारा के नियम से कि I one upon I two is equal to R two upon R one. इस फार्मूले को अपन इन दोनों भुजाओं में काम में लेते हैं, कौन कौन सी में, कैपिटल ए बी में और स्मॉल ए बी में, तो अपने को समीकरण दो मिलती है। समीकरण दो को सॉल्व करेंगे तो अपने को समीकरण तीन मिलेगी, इससे अपन I L का मान निकालेंगे। मैंने यहाँ सॉल्व के अंदर एक एक स्टेप आपको निकाल कर बताई है, इसलिए जब आप मेरे इन नोट्स को देखोगे तो आपको पूरी तरह ये समझ में आ जाएगी। फिर इसी समीकरण जो अपने पास समीकरण ए जो तीन के अंदर I L की वैल्यू आई है, इस I L की वैल्यू को और इसमें I S भी बैठी है, तो इस यहाँ जो I S बैठी है इसमें I S अपन समीकरण एक से जो I S की वैल्यू निकाली है उसको यहाँ पुट करेंगे। कहने का मतलब है समीकरण एक और तीन की सहायता से अपने को नेक्स्ट I L मिलेगी और इन आई एलों को बाहर स्टेप के द्वारा अपन सॉल्व करते हुए आएंगे तो अपने को समीकरण चार अपने को मिलती है जिसमें I L की वैल्यू मिल जाती है। और I L की वैल्यू को मैंने इस तरह से लिखा है कि ऊपर I L is equal to E Z three oblique Z S plus Z one plus Z three, फिर अपॉन में है Z two plus Z three bracket one Z S bracket open Z S plus Z one bracket one upon Z S plus Z one plus Z three और ये बड़े ब्रैकेट को बंद करके प्लस जेड एल बताया। ये समीकरण चार मिलती है। अगर अपन इस समीकरण चार को बच्चों ध्यान से देखें तो इससे हम ये कह सकते हैं कि अगर लोड प्रतिबाधा जेड एल को हटा दिया जाए, जैसे कि थेवेनिन पे मैं कहता है, और उस अवस्था में निर्गत टर्मिनल खुले रहने पर तथा ऊर्जा स्रोतों को उनकी आंतरिक प्रति उनकी आंतरिक प्रतिबाधाओं से प्रतिस्थापित कर दें, जैसे कि चित्र तीन में मैंने यहाँ साइड के अंदर बताया है कि जो वोल्टा स्रोत था उसके आंतरिक प्रतिबाधा जेड एस लगा दी, और ए और बी के बीच में अगर अपन टोटल प्रतिबाधा निकालते हैं तो उसका मान ये आता है Z S plus Z three, Z S plus Z one upon Z S plus Z one plus Z three है। यहाँ पे अपन ये कह सकते हैं कि यहाँ जेड एस और जेड वन को श्रेणी क्रम में ले लिया, दोनों मिलकर जेड थ्री के समांतर क्रम में है, तो उससे अपन निकाल सकते हैं यहाँ। तो ये जेड ई क्यू का मान आ गया अपने पास, अगर अपन निकालना चाहें तो इस परिपथ से। इसके अतिरिक्त ये जो ऊपर वाला पार्ट है समीकरण चार में, जिसका मान E Z three upon Z S plus Z one plus Z three है, ये लोड जेड एल को अगर हटा देने पर ए और बी के मध्य विभवांतर बताता है और इसे हम ई ई क्यू कहते हैं। इस तरह से समीकरण चार में अगर ये वैल्यूज़ को अपन देखें तो समीकरण चार समीकरण पाँच में कन्वर्ट हो जाती है, जिसका मान I L is equal to E E Q upon Z E Q plus Z L के द्वारा बता सकते हैं। ये एक समीकरण पाँच आ गई। अब अगर थेवेनिन प्रमेय से जो समीकरण जो अपने पास जो चित्र था पहले, बच्चों आपको वापस बताऊं, जो चित्र बी था अपने पास, उस चित्र बी में भी अगर अपन धारा I L का मान निकालें तो धारा I L का मान किरचॉफ का नियम लगाएं आप, तो आप सीधे सीधे देख रहे हो इसमें कि I L का मान E Q upon Z E Q plus Z L ही आएगा, जो कि समीकरण पाँच की तरह होगा। इसका मतलब ये हुआ कि दोनों सर्किट में जो बहने वाली धारा है ए और बी के बीच में, वो धारा अपने पास समान मिल रही है, इसलिए अपन ये कह सकते हैं कि ये थेवेनिन प्रमेय को संतुष्ट करता है या थेवेनिन प्रमेय इससे सिद्ध होती है। तो यहाँ ये अपन ने थेवेनिन प्रमेय सिद्ध की है। इसी थेवेनिन प्रमेय की सहायता लेके अपन आगे एक दूसरी प्रमेय आएगी जो इसी की सहायता लेगी, जिसको नॉर्टन प्रमेय कहते हैं, उसको नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में मैं इसको सिद्ध करूँगा।